Everyone welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है what kind of spouse you would be. आप किस तरीके के spouse रहेंगे, आपकी क्या जो है खूबियाँ रहेंगी जो आपके spouse को पसंद आएंगी और किस तरीके से आपकी ओवरऑल जो है वो मैरिड लाइफ रहेगी। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हैं या फिर अपने बर्थडे मंथ से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं आप किस तरीके के spouse बनेंगे। एट ऑफ वॉन्ड्स, शुरुआत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ सॉर्ड्स, टेम्परेंस, अभी मैं जोडियक साइन बताती हूँ आपको। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है आपके पास फोर ऑफ वॉन्ड्स। ओके, कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। Three of cups, celebration, existence, magician का कार्ड आया है, लवर्स, ओके। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ वॉन्ड्स, प्लेफुलनेस और नेक्स्ट आ रहा है ten of pentacles, we are the world. तो यहाँ पे पहले मैं जोडियक साइन बता देती हूँ, फिर आपको एक्सप्लेन करती हूँ। यहाँ पे एरीज और सेजिटेरियस, हैवी सेजिटेरियस एनर्जी है यहाँ पर, लीब्रा एनर्जी है, सेजिटेरियस एनर्जी मैंने बोल दिया है, जेमिनाई है और यहाँ पे केप्रिकॉन की एनर्जी भी है और कैंसर एनर्जी भी है यहाँ पर। यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है चाहे आप हो चाहे आपके पार्टनर हो, लेकिन दोनों में से किसी के भी बर्थ चार्ट में जेमिनाई और सेजिटेरियस बहुत ज्यादा होगा, मतलब प्रोमिनेंट होगा और कहीं ना कहीं जो है आप लोग कम्युनिकेशन स्किल्स के थ्रू जो है कोई काम करते होगे। अब हो सकता है आप रेडियो जॉकी हो, हो सकता है आप जो है मार्केटिंग में हो, हो सकता है आप जो है बैंक में रिलेशनशिप मैनेजर हो कि जिस तरीके से और लोगों के साथ काम करना पड़ता है, या फिर जो है आपका वॉइस से रिलेटेड या कम्युनिकेशन से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है कि जैसे मान लीजिए आप एयरपोर्ट पे अनाउंस ही करते हैं या फिर रेलवे स्टेशन पे अनाउंस करते हैं, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़। ज़रूरी नहीं है कि सबके लिए रेजोनेट करे, लेकिन कोई ना कोई जो है इंसान वो कम्युनिकेशन से जो है आ, कोई ना कोई उसका career होगा। हो सकता है आप पॉडकास्ट करते हो, काउंसलर हो, साइकेट्रिस्ट हो, कुछ इस तरीके से जिसमें वॉइस का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और उससे जो है, या टीचर हो कि उसको यूज़ करके आप बहुत सारी जो है नॉलेज गेन करते हो और लोगों को देते भी हो। तो इस तरीके की एनर्जी है यहाँ पर। पहली चीज़ कि आप किस तरीके के spouse रहेंगे। आप कम्युनिकेशन में ए वन है, ऑलरेडी ए वन है, और अगर आपके spouse भी इसी तरीके के होंगे ऑलमोस्ट, तो कोई जो है प्रॉब्लम नहीं आने वाली है कि कम्युनिकेशन स्किल में कोई प्रॉब्लम होने वाली है कि कम्युनिकेट नहीं किया या feelings है लेकिन कम्युनिकेट नहीं किया, नहीं, यहाँ पे कोई झिझक नहीं है। दूसरी चीज, आपका ये जो नेचर रहेगा किंग ऑफ सॉर्ड्स वाली एनर्जी है, चाहे आप मैन हो चाहे आप वुमेन हो, आप इस तरीके के spouse बनोगे या पार्टनर बनोगे कि वो ओवर प्रोटेक्टिव है। मैं कह रही हूँ ओवर प्रोटेक्टिव, इस पे मैं एम्फेसिस दे रही हूँ क्योंकि एक होता है प्रोटेक्शन करना, एक होता है थोड़ा ओवर प्रोटेक्टिव होना। तो आप उस तरीके के होंगे। आपकी हेल्थ, आपकी हेल्थ, आपकी फैमिली की हेल्थ, हैप्पीनेस, बाकी सारी चीज़ें जो है वो आपके हाथ में होंगी। तो काफ़ी हद तक जो है आप दोनों ने ही समझदारी से जो भी काम है आपके वो बांट रखे होंगे कि मुझे ये ये जो है फील्ड में रखना है कि जैसे मान लो बाहर का काम करना है या बाकी चीज़ें काम करनी है या बैंक का काम करना है वो मैं करूँगा, बाकी जो चीज़ें हैं वो तुम करो, इस तरीके से। और दोनों ही मुझे यहाँ पे वर्किंग लग रहे हैं, हो सकता है जॉब हो, हो सकता है बिजनेस हो, हो सकता है कुछ और हो, लेकिन यहाँ पे एनर्जी ऐसी है कि ऑलमोस्ट ज़्यादातर लोग जो है वो वर्किंग होंगे। अभी तक अगर आप लोग रिलेशनशिप में आ चुके हो और अगर रिलेशनशिप में नहीं आए होंगे क्योंकि ज़्यादातर लोग सिंगल देख रहे होंगे, तो भी जो है आपका वर्क प्लेस से कोई ना कोई काम होगा। वर्किंग प्लेस जो है वो दोनों का अलग होगा, लेकिन वर्किंग ज़रूर होगा। जैसे मैंने पहले भी कहा कि जॉब भी हो सकता है, बिजनेस भी हो सकता है, वाइसा वर्सा भी हो सकता है। यहाँ पे ओवर प्रोटेक्टिव रहेंगे एक दूसरे के प्रति, लॉयल्टी रहेगी, फेथफुलनेस रहेगी और बहुत ज़्यादा एक अटेंशन जो है वो एक दूसरे की तरफ ही रहेगा, अफेक्शन रहेगा। तो यहाँ पे ये चीज़ नहीं है कभी भी कि कोई जो है आपको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करे तो आप जो है किसी की बातों में आ जाओगे या चीटिंग कर दोगे, ऐसा नहीं। ये सोसाइटी के डर से नहीं है, ये आपकी अपनी वैल्यूज है, तो इस वजह से ऐसा है और दोनों ही तरीके से होगा। मुझे यहाँ पे आपकी एनर्जी ऐसी लग रही है कि आप मतलब इतने प्रोटेक्टिव हो गए या जो भी आपका जेंडर हो कि आपको अगर कुछ ऐसा लग रहा है कि कुछ गड़बड़ है या फिर जो है कुछ चीज़ें सही नहीं लग रही हैं कि पता नहीं हम सही रास्ते पे जा रहे हैं या कोई भी डिसीजन लेना हो लाइफ में, तो आप लोग डिस्कस करोगे और एक दूसरे को दूसरे मतलब हस्बैंड हो या वाइफ हो, अपने spouse को या पार्टनर को वार्न भी करोगे कि ये तुम्हारे लिए सही है और ये तुम्हारे लिए सही नहीं है, तो इसको चूज करना सही तरीके से। तो काफी ज्यादा गाइडेंस भी एक दूसरे को आप लोग दोगे। नेक्स्ट आ रहा है टेम्परेंस। एक बैलेंस्ड एनर्जी रहेगी आप दोनों की, एक एंजेलिक या कह सकते हैं सोल की एक रिलेशनशिप मुझे यहाँ पे लग रहा है। इस तरीके का है क्योंकि आप में जो पॉजिटिव है नेगेटिव है दोनों का एक दूसरे का वो बहुत अच्छी तरीके से बैलेंस हो रहा है। जैसे यिन यांग होता है उसी तरीके से फिटिंग है यहाँ पे कि अगर आप कुछ गड़बड़ करते हो या आप कुछ एरियाज में बहुत ज्यादा अच्छे नहीं हो तो वो संभाल लेंगे, और अगर वो बहुत अच्छे नहीं है तो आप संभाल लोगे। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे बॉन्डिंग मुझे लग रही है। तो आप एक एज ए spouse जो है वो बहुत अच्छा करने वाले हो। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स है। मैंने पहले भी कहा कि डिसीजन मेकिंग में एक दूसरे की पूरी पूरी मदद करोगे और आप खासकर जो व्यूअर है जो देख रहा है या देख रही है वो जो है अपने spouse को हमेशा ये बताना पसंद करेंगे कि ये तुम्हारे लिए ठीक है, ये तुम्हारे लिए नहीं ठीक है, तुम्हें चूज ये खुद करना है। तो यहाँ पे दोनों एक दूसरे के साथ इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं लाइफ की। ये नहीं उस ये उस तरीके का रिलेशनशिप नहीं है कि खिंचातानी मची हुई है या फिर मायका या ससुराली कर रहे हैं, नहीं, यहाँ पे जो है एक दूसरे के साथ आए हैं, अलाइनमेंट में आए हैं, लाइफ को बिल्ड करना है और बहुत ही समझदारी से अपनी जो रास्ता है लाइफ का वो चुनते जाना है। तो ऐसा नहीं है, मैंने पहले भी कहा कि ये मायका या ससुराल में वाली चीज़ नहीं है कि मेरा मायका ज़्यादा अच्छा है, मेरा ससुराल ज़्यादा अच्छा है, ये चीज़ यहाँ पे है नहीं। ये जो मैं ये नहीं कह रही कि पेरेंट्स या मायका या ससुराल इंपॉर्टेंस नहीं रखता, रखता है, बट उसकी एक लिमिट है। ये उस तरीके का रिलेशनशिप नहीं है कि जिसमें जो है वो किसी ने कुछ भी कह दिया और आप जो है करने चल पड़े। यहाँ पे बुद्धि से बहुत अच्छी तरीके से दोनों का दिमाग जो है वो काफ़ी ज़्यादा शार्प है। तभी जेमिनाई एनर्जी मैंने कहा था, जेमिनाई एनर्जी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट और जुपिटर जो है वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो गए किसी न किसी हाउस में। यहाँ पे मुझे ये भी लग रहा है कि आप दोनों के बीच में जो रिलेशनशिप होगा, पर्सनल रिलेशनशिप की मैं बात कर रही हूँ, इंटीमेट रिलेशनशिप की बात कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पर्सनल होगा, बहुत ज़्यादा खूबसूरत होगा। मैंने खूबसूरत इसलिए कहा है क्योंकि उसमें एनिमलिस्टिक चीज़ें नहीं है, उसमें लड़ाई झगड़ा नहीं है, उसमें जो है खिंचातनी नहीं है, उसमें एक दूसरे की एक्सेप्टेंस है। जिस तरीके का रिश्ता आप क्रिएट करना चाहते हो वो चीज़ है और उस चीज़ को इंजॉय भी कर रहे हो। यहाँ पे जजमेंट नहीं है, मैंने पहले ही कहा था हेजिटेशन नहीं है किसी भी तरीके की, तो कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है या कोई ऐसा नहीं है कि मतलब अगर गर्ल है तो वो जो है हेजिटेट कर रही है या बॉय है तो वो हेजिटेट कर रहा है। बहुत सारे लोग, हालांकि ये थोड़ा सा reading से अलग जा रहा है, बट बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सारी ज़िंदगी एक दूसरे के साथ रहते हैं, बेबीज हो जाते हैं, सब कुछ हो जाते हैं, बट उन्होंने उनमें हेजिटेशन भी रहती है और जजमेंट भी रहती है कि ये मेरे बारे में क्या सोचेगा। तो यहाँ पे ज़ीरो जजमेंट है, जो हो जैसे हो वैसे ही रहोगे और एक्सेप्टेंस है, जैसे भी हो एक दूसरे के लिए वो एक्सेप्टेड है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है और इस तरीके के रिलेशनशिप मिल पाना थोड़ा कठिन होता है। तो आप और आपके spouse जो है वो एक दूसरे के लिए बहुत लकी रहेंगे, लकी चार्म की तरीके से रहेंगे और दोनों एक दूसरे का हमेशा जो है साथ निभाएंगे। यहाँ पे कोई भी जो है वो इस तरीके की चीज़ नहीं है कि झूठ बोल दिया तो वो जो है कुछ गेम प्लान कर ली और फिर जो है माफ़ी मांगनी पड़ रही है, ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं हो रहा है। नेक्स्ट आ रहा फोर ऑफ वॉन्ड्स है। बहुत ही ज़्यादा जो है यहाँ पर एक अटैचमेंट रहेगा, एक सॉलिड कमिटमेंट यहाँ पे रहेगा। और मैंने पहले भी कहा, इस चीज़ को मैंने एक्सप्लेन किया था अभी भी कि ये सोसाइटी के डर से नहीं है कि सोसाइटी का डर है तो भाई लोग क्या कहेंगे तो मुझे तो लॉयल रहना पड़ेगा। नहीं, मुझे लॉयल्टी रखनी है इसलिए नहीं क्योंकि मैं रिलेशनशिप में हूँ, इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ। तो इस तरीके का यहाँ पे फेथफुलनेस है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी आ रही है। मुझे खुशी हुई कि मैं इस reading को पढ़ रही हूँ और जितने भी व्यूअर्स मेरे देख रहे हैं आप लोग बहुत अच्छे इंसान हो। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स है। थ्री ऑफ कप्स जो है वो सेलिब्रेशन को दिखाता है, एक फ्रेंडशिप वाली वाइब होगी। तो ऐसा नहीं है कि बाहर बेशक सोसाइटी में आप थोड़ा रिस्पेक्टफुल वे में एक दूसरे के साथ बिहेव करोगे, लेकिन अंदर जब मतलब घर में हो या फिर जो है कहीं पे भी जा रहे हो तो छेड़खानी करना, नॉटीनेस करना, एक दूसरे के साथ फ्रेंडशिप वाली सिचुएशन है। तो यहाँ पे कोई जजमेंट है ही नहीं, जैसे हो वैसे एक्सेप्ट कर रखा है। और एक चाइल्ड लाइक जो क्वालिटी है या खुशी है कि प्रेजेंस में, आपकी प्रेजेंस में वो खुशी महसूस करेंगे और आप भी जो है इस तरीके से महसूस करोगे। दोनों जो है वो पूरी तरीके से बैलेंस्ड है। तो जिस समय आप दोनों एक दूसरे के साथ हो उस समय कोई और भी जो है दिमाग में नहीं आता होगा। हालांकि ये प्रैक्टिकल सेंस में नहीं, मैंने इमोशनल सेंस में कहा है। नेक्स्ट आ रहा है एग्जिस्टेंस है, मैजिशियन का कार्ड है। मैजिशियन जो है वो जेमिनाई एनर्जी को दिखाता है।
और यहाँ पे हैवी जेमिनाई मैंने पहले ही बोला था, तो यहाँ पे आपको एग्जिस्टेंस लगेगा कि हाँ मेरे जीवन जीने का कोई महत्व है, मैं किसी के लिए इंपॉर्टेंस रखता हूँ। ये नहीं कि मैंने कमा लिया, खा लिया, रूटीन चल रही है जो है और बाकी चीज़ें जो है, मतलब इमोशनल, एक रोबोट में और एक इमोशंस में या एक ह्यूमन में क्या डिफरेंस होता है, इमोशंस का ही डिफरेंस होता है। तो वो चीज़ जो इमोशंस है वो आप दोनों के बहुत अच्छी तरीके से एक दूसरे के साथ ब्लेंड होंगे और आपके spouse जो है, आपके पार्टनर जो है वो अपने आप को खुशनसीब मानेंगे कि आप उनके ज़िंदगी में हो, क्योंकि आप उनके बेस्ट फ्रेंड भी हो गए, आप उनके लवर भी हो गए, आप उनके हस्बैंड या वाइफ भी हो गए, आप जो है उनके बच्चों के चाइल्ड मतलब मदर या फादर भी होंगे। और उससे भी इम्पोर्टेंस ये रखता है कि पेरेंटल तरीके की गाइडेंस भी है यहाँ पे, तो आप कभी भी जो है उन्हें अकेला नहीं छोड़ने वाले और उसी तरीके का बिहेवियर आपको भी यहाँ पे मिलेगा, क्योंकि मैंने पहले भी कहा है यिन यांग वाली एनर्जी है, दोनों एक दूसरे को संभाल लेंगे। लॉन्ग टर्म कमिटमेंट मुझे यहाँ पे लग रहा है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे लवर्स है, प्लेफुलनेस है, पेज ऑफ वॉन्ड्स है, न्यू एडवेंचर को बाहर घूमने जाना है तो बड़ा एक्साइटमेंट है। आप इस तरीके के spouse रहेंगे कि अगर आपने उनके चेहरे की चमक देख ली कि ये इंसान खुश है, तो फिर जो है वो आप उसको वो दे दोगे या उसके वजह से, जैसे एक एग्जांपल देती हूँ, मान लो आप, आप वुमेन हो, ठीक है, तो आप जो है एक्स वाई जेड कोई शॉपिंग कर रहे हो, कोई कुर्ता कोई कुछ और, ठीक है, तो जो आपके ऊपर अच्छा लग रहा है, बेशक अच्छा लग रहा है और आपको शायद उतना नहीं पसंद है, हो सकता है एट्टी परसेंट पसंद हो, हंड्रेड परसेंट पसंद नहीं है, और आपके हस्बैंड को जो है वो पूरी तरीके से पसंद है और वो कहेंगे कि तुम ले लो, तो आप जो है सिर्फ इसलिए नहीं लोगे कि आ, मुझे एट्टी परसेंट पसंद है, आप इसलिए लोगे कि मेरे हस्बैंड को जो है वो मेरे ऊपर ये अच्छा लग रहा है, आप इसलिए ले लोगे। तो आप इस तरीके के गिविंग या नर्चरिंग वाले जो है spouse रहोगे। ये वाइसा वर्सा भी कर सकते हैं कि हस्बैंड भी इसी तरीके से फील करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे पेज ऑफ वॉन्ड्स है। पेज ऑफ वॉन्ड्स जो है, एक मैंने पहले ही कहा कि एडवेंचरस साइड है, ट्रैवल करना या एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करना एक चाइल्ड लाइक इनोसेंस है। आपको कभी ऐसा नहीं लगेगा कि बहुत लंबा समय हो गया है रिलेशनशिप में तो आप ऊबने लगे हो या बोरिंग हो गए हो या टॉक्सिक हो गया आपका रिलेशनशिप। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो एक हफ्ता या दो महीना या छः महीने मुश्किल से जो है उनके रिलेशनशिप में जो है स्पार्क रहता है, उसके बाद वो हैबिट बन जाती है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे जो है आपके लिए सारी जिंदगी जो है वो एक दूसरे के साथ हँसते रहोगे, खेलते रहोगे, और ऐसा नहीं है कि लड़ाई नहीं होगी, लड़ाई भी होगी, लेकिन उसके बावजूद जो है एक दूसरे को संभाल लोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स है। टेन ऑफ पेंटिकल्स जो है वो सॉलिड कमिटमेंट को दिखाता है। मैंने पहले ही कहा कि ये आप चूज कर रहे हो फेथफुलनेस, लॉयल्टी, चाहे कुछ भी हो जाए, इस तरीके की सिचुएशन है। एक एग्जाम्पल देती हूँ, ये इस तरीके की एनर्जी है, एग्जाम्पल से मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे मान लीजिए एक्स वाई जेड, मान लीजिए वुमेन है, वुमेन की जो है मेडिकल कंडीशन हो गई है, अब वो जो है इस तरीके की मेडिकल कंडीशन में है कि उनके साथ जो है आप एक, अ, फिजिकल रिलेशनशिप में नहीं आ सकते हैं। आफ्टर marriage की ही मैं बात कर रही हूँ। और बहुत लंबा समय निकल गया है, एक साल, दो साल, इवन पाँच साल या इवन दस साल भी, लेकिन ये पर्सन तब भी जो है वो फेथफुलनेस नहीं छोड़ने वाले हैं। इसलिए नहीं कि वो आपके सोसाइटी में कुछ कहा जाएगा या सोसाइटी का डर है, नहीं, उनकी ये चॉइस है कि वो जो है आपको वो दर्जा दे चुके हैं और किसी और को वो दर्जा नहीं दे सकते। इसी तरीके से यहाँ पे चीज़ है। और मैंने सिर्फ रेयर एग्जाम्पल दिया, हालाँकि होता नहीं है, बट अगर ऐसा हो भी जाए तो भी जो है ये आपके साथ सारी ज़िंदगी एक इस तरीके का रिलेशनशिप जी लेंगे, लेकिन किसी और के पास नहीं जाएँगे। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। तो आपके spouse, आप और आपके spouse ऑलमोस्ट लगभग सेम ही रहेंगे। जो मैंने फेथफुलनेस के लिए या लॉयल्टी के लिए कहा है वो चीज़ आप दोनों पे ही एप्लीकेबल होती है, तो उसको उसी तरीके से रेजोनेट करना। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या आ रहा है। Twin flames, your passion ignites और surrender. At times we must surrender the old before something new can enter our life. Let go and all will work out. तो जो मैंने कहा कि हल्की फुल्की छोटी मोटी जो है नोकझोंक भी हो सकती है, इवन लड़ाई भी होगी, सबकी होती है, लेकिन उस चीज़ को let go करोगे, उसको जो है पकड़ के जो है, अ, रिजेंटमेंट नहीं रखोगे या जो है गुस्सा या क्रोध नहीं रखोगे, वो चीज़ हो चुकी है। और उसके आगे जो है वही चाइल्ड लाइक क्वालिटी है कि आज कट्टी कर ली और कल जो है वो अब्बा कर ली, तो वो वाली चीज़ है यहाँ पर, और बहुत प्यारी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। आप spouse जो है वो बहुत अच्छे रहोगे। तो नेक्स्ट आ रहा है gentleness. I speak with gentleness and I listen to with gentleness. I align with the gentlest part of myself and I take joy in being receptive, open and unafraid. I am like a baby deer who is best friend with a baby elephant. The baby elephant wraps its little trunk around my shoulders and we lie down gently on the grass, daydreaming and talking about what sorts of human the cloud look like. तो यहाँ पे बड़ी जेंटलनेस आप लोगों के बीच में रहेगी। यहाँ पे ये है कि जैसे एक जो बेबी एलिफेंट है और जो बेबी डियर है उसकी दोस्ती है, वो चीज़ जो है वो यहाँ पे आपके रिलेशनशिप में रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है communication. Wonder how other person feeling, wish they knew how you were feeling. You have been just been drafted into the communication army where there is strict to do, ask to do policy. Speak with kindness and gentleness and reach and understanding. If you don't, assumption will just make asses of everyone, including the person who came up with the aphorism. यहाँ पे कम्युनिकेशन मैंने पहले ही कहा था बहुत अच्छा रहेगा, बिल्कुल क्लियर कट, स्ट्रेट फॉरवर्ड। यहाँ पे कोई जो है वो डिप्लोमेसी या जजमेंट नहीं है, वो मेरे बारे में क्या सोचेगा, नहीं, ये है, ये करना है, ये जिंदगी है। तो बड़ी ही एक तरीके से प्रैक्टिकल या ब्लंट तरीके का मैं कहूँगी रिलेशनशिप रहेगा, लेकिन वो आपके रिलेशनशिप के लिए अच्छा है। और नेक्स्ट आ रहा मैजिक। ये मैजिकल तरीके का रिलेशनशिप रहेगा।
और आप दोनों ही एक दूसरे के हमेशा साथ रहोगे। मैंने पहले ही कहा कि आप इस तरीके के spouse रहोगे कि उनको किसी और की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। हालांकि फ्रेंड्स हैं, फैमिली है, सब कुछ होंगे और सबकी इंपॉर्टेंस भी है, उस चीज़ को रिस्पेक्ट भी करना चाहिए, लेकिन आप उनके लिए आप ही जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखोगे। I believe in magic. I see evidence of it all the time, and though the tricks can probably be explained away by something sensible and ordinary, I would rather not ruin the fun. Other people can fill their days with mere coincidence. I'll fill mine with a holy crap that's unbelievable. तो बहुत ही ज़्यादा मैजिकल तरीके का रिलेशनशिप होगा। एक एडवाइस देना चाहती हूँ, अपनी जो पर्सनल लाइफ है उसको बहुत ज़्यादा जो है सोशल मीडिया पे या किसी और जगह पे बहुत ज़्यादा हाईलाइट ना करना। इसलिए ना करना क्योंकि ईवल आई जो है वो आप लोग अट्रैक्ट करोगे, क्योंकि एक सोल कनेक्शन है, ठीक है। तो इस वजह से थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं कि आप किस तरीके के spouse रहेंगे। बाउंड्रीज, तो आप बाउंड्रीज पे बहुत अच्छी तरीके से काम करते हो कि आपको पता है कि कौन जो है आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंस रखता है और कितने किस बाउंड्री में किसी को रहना चाहिए। नेक्स्ट आ रहा लव लेटर, तो हो सकता है आप लोग एक दूसरे को लव लेटर लिखो या बर्थडे, एनिवर्सरी, कुछ भी स्पेशल करना एक दूसरे के साथ, ये बड़ा पर्सनल चीज रहेगी। और नेक्स्ट आ रहा सोलमेट, एक और देख लेते हैं। सेक्सुअल फ्रीडम, जो मैंने कहा था कि हेजिटेशन नहीं है, चाहे वुमेन हो चाहे मैन हो, कोई जजमेंट नहीं है, वो चीज़ है यहाँ पर। और ज़्यादातर केसेस में जो इतने भी रिलेशनशिप वर्ल्ड में होते हैं उससे लाख गुना बेहतर ये रिलेशनशिप होगा, क्योंकि इसमें सेक्सुअल फ्रीडम है। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पर एक सिंड्रेला का गाउन आया है, स्पिरिचुअल जो है यहाँ पे चार्म आया है, एक कैमरा आया है और डॉल्फिन आई है। डॉल्फिन जो है वही फ्रेंडलीनेस को दिखाती है, एक फन लविंग एनर्जी है। यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा लवेबल रहोगे एक दूसरे के लिए। यहाँ पे कैमरा आया है तो हो सकता है सोशल मीडिया पे आप लोग एज ए कपल जो है कोई काम करो, या फिर फोटोज जो है आपकी बहुत अच्छी आती होगी, दोनों ही गुड लुकिंग होंगे या बहुत सारे लोग आपको फॉलो करते होंगे। नेक्स्ट है स्पिरिचुअल चार्म आया, तो स्पिरिचुअल चार्म जो है वो इस तरीके की एनर्जी है कि आप लोगों का सोल कनेक्शन है, मैंने पहले ही कहा था, एक टेलीपैथिक कनेक्शन भी है कि आप इतना ज़्यादा एक दूसरे से अटैच हो कि आप समझ जाओगे कि कौन सही है या क्या आपके साथ हो रहा है या क्या नहीं हो रहा है। और यहाँ पे सिंड्रेला का गाउन आया तो हो सकता है कोई पर्टिकुलर ड्रेस हो आपकी, आपकी एक दूसरे के प्रति, तो वो जो है आपको अच्छा लगता होगा कि ये पहनो या ये नहीं पहनो, तो वो आपकी बात सारी सुनेंगे और आप भी जो है उनकी सारी बात सुनोगे, जो मैंने एग्जाम्पल बीच में दिया था। तो चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग। तुमसे ही मोहित चौहान का बड़ा परफेक्ट गाना है, उसी तरीके की खुशी जो है वो रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है सानू एक पल चैन। नेक्स्ट है आपके लिए तो से नैना लागे अनवर मूवी का है, तेरे बिन सिम्बा मूवी का। तो इस तरीके के गाने जो है वो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे। इसी तरीके की feelings जो है उनके मन में आपके लिए रहेगी। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Pile number two, अगर आपने इस इमेज को चूज किया या फिर आपका बर्थडे मंथ इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं आप किस तरीके के spouse रहेंगे। Hang women, death, seven of wands, eight of coins. अभी मैं आपको जोडिएक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स। ओके, कुछ और कार्ड्स देख लेते हैं। नेक्स्ट आ रहा है knight of wands, intensity, six of wands, success. Next आ रहा है इंटीग्रेशन, टेम्परेंस का कार्ड आया। नेक्स्ट आ रहा है ace of wands, the source, और नेक्स्ट आ रहा है बियॉन्ड इल्यूजन, जजमेंट। तो यहाँ पे पहले मैं जोडिएक साइन बताती थी, फिर एक्सप्लेन करती हूँ मैं आपको। अ, यहाँ पे वर्गो है, एरीज है, सेजिटेरियस है, हैवी स्कॉर्पियो एनर्जी है, पाइसिस एनर्जी भी है यहाँ पर। सेजिटेरियस मैंने बोल दिया था और पाइसिस भी मैंने बोला है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसी फीलिंग है कि आप किसी ब्रेकअप से, कोई डिवोर्स से या कोई हर्टफुल, अ, रिलेशनशिप से या फिर सर्कमस्टांसेस से, कोई हर्टफुल सर्कमस्टांसेस भी हो सकते हैं कि फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट रहे हो, लोगों ने बुली किया हो, किसी ने दिल दुखाया हो, कुछ भी ऐसी चीज़ हो, उससे जो है आप स्टक फील कर रखे थे आपने बहुत सालों से या समय से, तो वो चीज़ जो है वो उसको ट्रांसफॉर्म करा है आपने, अपनी पर्सनालिटी को ट्रांसफॉर्म किया। हालाँकि ये जो reading है उससे थोड़ा अलग मैसेज है, बट मैं ये देना चाहूँगी, स्पेशली है ये यहाँ पे। तो आप अपने लाइफ को या आपने अपनी पर्सनालिटी को ट्रांसफॉर्म किया होगा, बहुत सारी चीज़ें जो है आपने चेंज करी होंगी। जैसे पहले आप लोगों को प्रेफरेंस ज़्यादा देते थे, अब जो है आप अपने आप पे प्रेफरेंस रखते हैं, अपने आप पे फोकस करते हैं, खुश रहते हैं एज कंपेयर टू पहले। मैं ये नहीं कह रही कि पहले आप खुश नहीं थे, लेकिन लोगों का जो रवैया था या जो एटीट्यूड था लोगों का आपकी तरफ, वो आपके लिए मायने रखता था, लेकिन अब जो है वो मायने नहीं रखता है। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ वॉन्ड्स है। आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा गार्डेड रखा है, प्रोटेक्टेड रखा है और काफ़ी हद तक अपनी बाउंड्रीज रखना आप सीख गए हो। तब जो है आपके ये spouse जो है वो आपकी लाइफ में आएँगे। अब reading ये है कि आप किस तरीके के spouse बनेंगे। आप ऑलरेडी डेडिकेटेड थे, फोकस थे, उसके बावजूद आप में जो एक इमोशनल अवेलेबिलिटी थी हर इंसान के लिए, वो जो है आपने ख़त्म करी है। आपके दोस्त थे, आपके जो क्लासमेट थे, आपके जो भी थे, ठीक है, तो वो जो है उनकी बात आप सुन लेते थे। जैसे एक एग्जांपल देती हूँ, आ, मुझे याद नहीं है मैं कौन सी मूवी देख रही थी, मुझे एग्जाम्पल, अ, मतलब नाम नहीं याद है। तो उसमें यह था कि एक जो है वो लड़का स्कूल में पढ़ने वाला, तो वो भोला ही था थोड़ा, तो वो जो है उसके दोस्त उसको होमवर्क दे जाते हैं तो वो उनका भी कर देता है, अपना तो करता ही है, उनका भी कर देता है, और वो लोग जो है वो मजे कर रहे हैं। तो उस चीज पे आपने बाउंड्रीज लगाना स्टार्ट किया, ये जो है आपका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ होगा। तो अब जो है आप फोकस्ड हो अपनी लाइफ के लिए, अपने रिलेशनशिप के लिए, अपने spouse के लिए, अपनी फैमिली के लिए। तो ये एट ऑफ कॉइन्स वाली चीज है, जो, जो मास्टरी है, सेल्फ मास्टरी आपने सीखी है, वो चीज आपको ग्राउंडेड बनाया है, उसने डाउन टू अर्थ बनाया है, और खुशी जो है आप समझ पा रहे हो कि वो लोगों ने आपका एडवांटेज लिया, आपको दुख भी लगा कि आपने उनका अच्छा चाहा या आपने उनका मदद की, लेकिन उन्होंने जो है वो आपका एक तरीके से मिसयूज किया। तो दुनिया इसी तरीके की है, आपके लिए ये समझना भी ज़रूरी था। अब जो है आप इस तरीके के spouse रहेंगे कि आपका टोटल फोकस जो है अपनी फैमिली पे, अपनी फैमिली के इन्वॉल्वमेंट पे और अपने बच्चे पे या अपने हस्बैंड पे या जो भी spouse हो या उनकी फैमिली से रिलेटेड होगा। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स है। आप दोनों में ही जो है इंटेंस तरीके का हार्ड कोर लवर तरीके की feelings रहेंगी। तो यहाँ पे जो है मुझे वर्बली से ज़्यादा, क्योंकि जो पाइल नंबर वन था उसमें कम्युनिकेशन बहुत अच्छा था, यहाँ वर्बली से ज़्यादा जो है feelings को महसूस करना, उसको फील करना और उसके साथ जो है आगे फ्लो के साथ बढ़ना, ये चीज़ मुझे यहाँ पे ज़्यादा लग रही है। ऐसा नहीं कि कम्युनिकेशन नहीं होगा, कम्युनिकेशन होगा, लेकिन उसके बावजूद बहुत ही ज़्यादा प्राइवेट तरीके का कम्युनिकेशन है। एक एनर्जी ऐसी है जिसे रीड करना थोड़ा मुश्किल है। तो आप इस तरीके के spouse होंगे, आप एक हार्ड कोर लवर की तरीके से हो कि आप सबको जो है मतलब आ, कह सकते हैं आपकी जो सेक्रीफाइसिंग एनर्जी थी, अब जो है आप ये चाहते हो कि आपको मिले भी और आप दो भी सको, तो दोनों ही तरीके का बैलेंस यहाँ पे आ गया है। सेक्रल चक्र आया तो सेक्रल चक्र आपके इंटेंस जो पैशनेट इच्छाएं हैं वो चीज यहाँ पर आपकी कंप्लीट होगी और फुलफिल होगी और आप खुशी महसूस करोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है नाइट ऑफ वॉन्ड्स आया है, इंटेंसिटी है, तो इंटेंस आपका रिलेशनशिप रहेगा, रोमांटिक तरीके से भी, पैशनेट तरीके से भी और स्पिरिचुअली भी, क्योंकि यहाँ पे डेथ आई है, जजमेंट आया है, रीबर्थ है। यहाँ पर पूरी तरीके से आपकी जो लाइफ है वो पूरी तरीके से या पर्सनालिटी है वो चेंज हो चुकी होगी या काफी हद तक आप उस चीज में हो गए, आप हील हो गए, उसके बाद जो है ये चीज आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स जो है वो सक्सेस को दिखाती है। आप अपनी लाइफ में भी सक्सेस क्रिएट करोगे, आप एक ऐसे spouse रहोगे कि आप उनको हमेशा चेरिश करोगे, सपोर्ट करोगे और वो भी आपको सपोर्ट यहाँ पे करेंगे। तो दोनों ही अपनी लाइफ में, खासकर career की मैं बात कर रही हूँ, तो उसमें एक दूसरे का सपोर्ट सिस्टम रहेगा और एक दूसरे के साथ आगे बढ़ने की इच्छा भी रहेगी। और यहाँ पे यही चीज़ है, जैसे आ, कार्ड में रिप्रेजेंटेशन है कि शेर के ऊपर जो है एक इंसान बैठा है और वो खुशी मना रहा है। तो शेर के ऊपर बैठना मतलब जो भी कॉम्प्लिकेशंस है या जितनी भी कठिन चीज़ें थी या लाइफ में सर्कमस्टांसेस थे, उसको ओवरकम करके आप यहाँ तक पहुँचे और आपके spouse भी जो है वो यहाँ तक पहुँचेंगे और आप एक दूसरे का साथ यहाँ पे निभाओगे। आप इस तरीके के spouse रहोगे कि जितने भी बाधाएँ आ जाए, चैलेंजेस आ जाए, लेकिन उसके बावजूद आप एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ोगे और हमेशा एक दूसरे को पुश करते रहोगे कि इम्प्रूवमेंट हो सके। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे इंटीग्रेशन है, टेम्परेंस का कार्ड आया है। यहाँ पे बैलेंस हो रहा है, एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हो। एक ईगल वाली एनर्जी भी है और एक स्वान वाली एनर्जी भी है कि लॉयल्टी भी है, फेथफुलनेस भी है, प्योरिटी भी है, सॉलिट्यूड भी है। एक जैसे कह सकते हैं कि चंद्रमा की शीतलता है और दूसरी तरफ जो है सूरज का तेज भी है। तो वही चीज़ है कि अगर मतलब गलत तरीके से या पंगा लिया तो फिर जो है आपको जलाना भी वो जानते हैं, आपको राख में बदलना जानते हैं, और अगर शीतलता है तो पानी की तरीके से या चंद्रमा की तरीके से वो ठंडक भी देगी। तो दोनों का बैलेंस जो है वो यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से आएगा। और मुझे यहाँ पे ऐसा भी महसूस हो रहा है कि इस इस फेज में या इस मैरिड लाइफ में आप खुशी महसूस कर पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है जो आपने खुशी बचपन में नहीं महसूस करी वो चीज़ जो है वो यहाँ पे खुशी महसूस होगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एस ऑफ वॉन्ड्स है, द सोर्स. एक्शन ओरिएंटेशन है, न्यू बिगनिंग है। जिस तरीके से सूरज दमकता है और सूरज के बिना जो है हमारा सोलर सिस्टम या अर्थ जो है वो बेमानी है, आइस एज आ जाएगी। उसी तरीके से आप दोनों एक दूसरे की लाइफ में एक आ, सूरज की तरीके से रहोगे कि रोशनी दिखाता रहता है। तो वो चीज़ है, आप एक ऐसे spouse रहोगे कि आप उनको हमेशा हर चीज़ में गाइडेंस भी दोगे, फाइनेंशियल तरीके की, पर्सनल तरीके की, हर तरीके की, और वो आपकी बात सुनेंगे भी, समझेंगे भी, और उन्हें मालूम है कि आप एक अच्छे spouse हो और आप उनका भला चाहते हो। तो इस तरीके की एनर्जी, और वो भी आपके साथ इसी तरीके का बिहेवियर करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे बियॉन्ड इल्यूजन। आपने अभी तक जो है ये सिर्फ और सिर्फ ड्रीम या फैंटेसी करी होगी कि मेरा भी जो है वो इस तरीके का रिलेशनशिप होगा, क्योंकि आप काफ़ी हर्ट हुए हो बहुत सारी चीज़ों से, तो आपको ये लगता है कि ये सिर्फ ड्रीम है, ये कभी सच्चाई में बदलेगा नहीं। लेकिन ये जब बदलना है और ये डिवाइन की तरफ से ही बदलेगा। आप कैलेंडर में जो है कोई date फिक्स नहीं कर सकते कि हाँ इस date से जो है वो ये चीज़ होगी। आपकी एनर्जीज चेंज होंगी, ट्रांसफॉर्मेशन होगी रीबर्थ की तरीके से। जैसे फीनिक्स है, फीनिक्स एक फिक्शनल कह सकते हैं बर्ड है कि सब कुछ जो है वो खत्म हो जाता है, वो एशेस में चेंज हो जाता है, राख में चेंज हो जाता है, फिर से जो है वो उठ खड़ा होता है। तो उसी तरीके से आपका रिलेशनशिप रहेगा और आपकी लाइफ में ये चीज़ आएगी। तो जितने भी आपने नेगेटिव सर्कमस्टांसेस या लोगों की बुली या जितना भी गंदा बिहेवियर लोगों का देखा होगा, किसी भी कारण से, ज़रूरी नहीं है कि रिलेशनशिप या ब्रेकअप ही हो, वो सारी चीज़ों को ये इंसान या आप जो है उनके साथ रहकर महसूस करोगे कि वो सब सिर्फ एक कुछ समय था, तो वो चीज़ जो है आपकी मिट जाएगी। तो आप एक ऐसे spouse रहोगे कि आप अपने लाइफ के एक्सपीरियंस जो है वो उन्हें दोगे और उससे जो है एक दूसरे के साथ आगे जो है आ, कह सकते हैं लाइफ में बढ़ते जाओगे। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स।
<clears throat> यहाँ पे आपका हार्ट जो है वो खुशी महसूस करेगा। आप गाना गुनगुनाने लग जाओगे जो आप बहुत समय से नहीं गुनगुना रहे हो, और यहाँ पे वो प्रोटेक्टिव रहेंगे आपके लिए। तो चलिए देखते हैं क्या आ रहा है। When you pass from this world, you take nothing with you but your soul and memories you have shared with those you love. तो यहाँ पे यही चीज़ है कि जिससे आप प्यार करते हो, चाहे वो रिलेशनशिप हो, हालाँकि यहाँ पे spouse की reading हो रही है, तो उसमें जो है आप मेमोरीज जो शेयर करते हो और love जो शेयर करते हो वही लेकर जाते हो। नेक्स्ट आ रहा है playfulness, laughter is the best therapy, have some fun together and remember love is the greatest healer. तो जितनी भी आपकी प्रॉब्लम्स रही होंगी, जिस भी कारण से रही हो, आप हीलिंग होगी आपकी, और आप हंसना या मुस्कुराना जो आप भूल चुके थे वो आप कर पाओगे। तो पहला आ रहा है यहाँ पे फॉरगिवनेस। यहाँ पे फॉरगिव करने की जरूरत है जितने भी लोग उन्होंने आपको तंग किया है या जो भी आपके साथ किया हो, अभी मैं पढ़ती हूँ उसको। नेक्स्ट आ रहा है फ्रेंडलीनेस और नेक्स्ट आ रहा है फॉलो योर हार्ट। तो फॉरगिवनेस आया है, congratulations, you have been given one of the most powerful superpower, there is forgiveness. Imagine that you have been bitten by a radioactive. The point is you suddenly have the ability to forgive people for their flaws and their bad days, their unkind moments and their mistakes. And the best thing about forgiveness is that you can apply it to yourself too. Have fun wielding your new power, but remember with the great forgiveness comes with great peace. तो आपके अंदर मन में जो है वो शांति आ जाएगी, जो अभी भी उथल-पुथल चलती रहती है, उसने मेरे साथ ये किया, उसने मेरे साथ ये किया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो वो चीज़ जो है शांति आ जाएगी। नेक्स्ट आ रहा friendliness. Whenever I smile I make someone's day better. What a cool way to buy happiness for free. Today I will remember what an awesome power I hold and I'll take joy in improving lives simply by giving away grins like uh, crazy. तो यहाँ पे ये चीज़ है कि आप जो भी चीज़ें आपकी छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे मान लो जॉगिंग ही कर रहे हो तो सूरज निकला हुआ है या फूल जो है वो बड़े प्यारे लग रहे हैं, तितलियाँ जो है वो अ, जो भी कर रही हैं या उड़ रही हैं, तो उसमें आप खुशी महसूस करने लग जाओगे, बजाय लोगों ने क्या किया क्यों किया, आप उनको भाड़ में फेंक रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है follow your heart. I am always rewarded when I follow my heart. I trust that the GPS in my heart knows all the best routes, and when it seems like it's taking too long to get where I want, I know that's because there's some cool, weird stuff to see along the way. तो यहाँ पे आप अपने दिल की सुन रहे हो और intuition की सुन रहे हो और आगे बढ़ रहे हो, और आपका ये जो spouse वाला वर्जन होगा वो आप भी देख के जो है काफी ज्यादा मिसमराइज्ड हो जाओगे कि मैं कितनी ज्यादा केयर करता हूँ या केयर करती हूँ, और बहुत लविंग एनर्जी रहेगी आपकी अपने spouse की तरफ, और आप एक बहुत ही ज्यादा प्यारे इंसान लगोगे। तो चलिए देख लेते हैं कुछ यहाँ पे ऑरेकल कार्ड्स भी।
फाइंडिंग, तो जो चीज़ आप ढूंढ रहे हो इतने सालों से कि मुझे इस तरीके का इंसान चाहिए या मेरा मन जो है वो खुश हो जाए, मेरे मन में सुकून आ जाए, वो चीज़ आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट आ रहा है सेल्फ रिस्पेक्ट। आपने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट आपने अपनी आंखों में बनाई है और उस चीज़ को आप कंटिन्यू करोगे और आपके जो भी spouse हो, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, यहाँ पे ईगो नहीं है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करोगे। नेक्स्ट आ रहा है क्लैरिटी। क्लैरिटी बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में आ जाएगी और आप खुशी महसूस करोगे कि आप एक्चुअली में क्या चाहते हो या किस तरीके की आप फ्रीडम चाहते हो। नेक्स्ट आ रहा है ट्रस्ट, तो आप लोगों के बीच में ट्रस्ट रहेगा और सेक्सुअल फ्रीडम भी आया है। ये पाइल नंबर वन में भी आया था, तो चाहे तो देख लेना। तो देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है प्लैनेट आया है, तो प्लैनेट में काफ़ी चेंजेस आएंगे और पॉजिटिव चेंजेस आएंगे, उस तरीके से जो है आपकी लाइफ क्रिएट होगी। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फोक आई है, खाना पीना, फूडी होना, कॉन्टिनेंटल फूड खाना, चाइनीज फूड खाना, यहाँ पे स्पाइसी फूड किसी को पसंद हो सकता है तो वो भी जो है आप लोग एक अच्छी मेमोरी क्रिएट करोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्टीम इंजन आया, तो स्टीम इंजन जो है वो पेशेंस को दिखाता है। आपने बहुत लंबा समय जो है इंतजार किया होगा या कर रहे होगे इस समय भी कि आपके ज़िंदगी में कोई ऐसा आए जिससे आप अपने दिल की बात कह सको, क्योंकि आप काफ़ी क्लोज्ड ऑफ हो। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे शेल आई है, कैंसर एनर्जी है। जिस तरीके से एक प्योर पर्ल को बनने में बहुत समय लगता है और उसकी प्योरिटी या नेचुरलनेस किसी और से आ, मतलब कंपेयर नहीं करी जा सकती, उसी तरीके से आपकी जो है पर्सनालिटी है और वो इस चीज़ को पहचान पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग वो आपको किस तरीके से डेडिकेट करना चाहेंगे। I love you Billie Eilish का। नेक्स्ट आ रहा है truly madly deeply savage garden का। और नेक्स्ट आ रहा है पल जलेबी मूवी का। और नेक्स्ट है आपके लिए ज़रा सा जन्नत मूवी का। तो देख लेना किस तरीके के गाने हैं, इस तरीके के आपको डेडिकेट करेंगे। तो पाइल नंबर टू ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.